नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका AFFAIRS CLOUD में। तो दोस्तों, पड़ोसी देशों की जमीन हड़पने की मंशा रखने वाले चीन ने हिंद महासागर यानी कि इंडियन ओशियन पर अपनी नज़रों को गड़ा दिया है। और इतना ही नहीं, चीनी पनडुब्बियां हिंदुस्तानी नौसेना की टोह लेने की हरदम फिराक में रहती हैं। और चीनी नौसेना को देखते हुए अब भारतीय नौसेना ने भी एक बड़ा दांव खेल दिया है और भारत के इस कदम से चीन के सारे दांव धरे के धरे रह जाएंगे। दरअसल दोस्तों, दक्षिण चीन सागर यानी कि साउथ चाइना सी में अपना दावा मजबूत कर चुके चीन की निगाहें हिंद महासागर में ही नहीं बल्कि बंगाल की खाड़ी और अरब सागर पर भी हैं। और अपनी समुद्री सीमा के नज़दीक चीन की बढ़ती घुसपैठ से भारतीय नौसेना भी अलर्ट पर है। और यही वजह है कि भविष्य की चुनौतियों से निपटने के लिए भारत सरकार एशिया का सबसे बड़ा नौसैनिक अड्डा बनवा रही है। और अभी हाल ही में भारतीय नौसेना के प्रमुख ने कहा था कि भारतीय नौसेना चीन की गतिविधियों पर पैनी नजर रखने के लिए हिंद महासागर में अपनी मौजूदगी बढ़ा रही है। और चीन दुनिया के कई देशों को कर्ज देकर उन्हें जाल में फंसा चुका है। और पाकिस्तान, नेपाल, मालदीव और श्रीलंका की सरहद पर चीन की बुरी निगाह पहले से रही है। और चीन फिलहाल श्रीलंका के हम्बनटोटा, मालदीव के माराओ और बांग्लादेश के चटगांव पोर्ट का नियंत्रण अपने कब्जे में लेने की फिराक में है। वहीं आपको बताते चलें कि हिंद महासागर का इलाका तेल, खनिज, मछली जैसे संसाधनों से भरपूर है। दुनिया भर के कारोबार का बड़ा हिस्सा इसी समुद्री रास्ते से होकर गुजरता है और भारत के आर्थिक विकास के लिए भी ये बहुत जरूरी है कि ब्लू इकोनॉमी में तेजी आए। और ऐसे में भविष्य की जरूरतों को पूरा करने के लिए भारत सरकार इस नेवल बेस का निर्माण कर रही है। और जहां चीनी नौसेना के जंगी बेड़े अफ्रीका के जिबूती से लेकर दक्षिण चीन सागर तक गश्त करते हैं, वहीं चीन म्यांमार के रास्ते बंगाल की खाड़ी तक पहुंच बना रहा है। और बीजिंग की नौसेना अरब सागर में फारस की खाड़ी और अदन की खाड़ी पर भी दबदबा बनाने की फिराक में है। और यही नहीं, चीन तो मलक्का स्ट्रेट के उस पॉइंट को भी खत्म करना चाहता है जहां भारतीय नौसेना अपने सहयोगी देशों के साथ मजबूत स्थिति में है। और भारत भी समुद्री महाशक्ति बनने की दिशा में तेजी से आगे बढ़ रहा है। चीन और पाकिस्तान की दोहरी चुनौती के बीच भारतीय नौसेना अपने पश्चिमी तट पर स्थित करवार में एशिया का सबसे बड़ा नेवल बेस बना रही है। और 11,000 एकड़ में फैला करवाल बेस के जरिए भारतीय नौसेना के जंगी बेड़ों को रसद समेत किसी भी तरह की मदद पहुंचाने के साथ उनका मेंटेनेंस भी किया जा सकेगा। और इस बेस पर कई विमान वाहक पोत, 30 युद्ध पोत और सबमरीन तैनात की जाएंगी। इस बेस पर आईएनएस विक्रांत को भी तैनात किया जाएगा। और दो दिन पहले रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने इस नेवल बेस का दौरा करके उसके निर्माण कार्य की समीक्षा की और इस नेवल बेस पर एयर बेस भी बनाया जा रहा है ताकि यहाँ एयरफोर्स के फाइटर जेट भी आसानी से उतर सके। यहाँ पर तैनात जवानों का उत्साह बढ़ाने के लिए राजनाथ सिंह ने नौसेना के जवानों के साथ योग का अभ्यास भी किया था और उन्होंने पनडुब्बी में सवार होकर देश की समुद्री सीमा की बारीकी से निरीक्षण भी किया। अब आप लोगों का क्या कहना है एशिया के सबसे बड़े karwar neval base पर, और क्या ये हिंद महासागर में चीन की कमर को तोड़ पाएगा? कमेंट में जरूर बताएं भारत के इस नेवल बेस के बारे में। और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को दबाना ना भूलें ताकि डिफेंस से जुड़ी खबरें आप तक पहुंचती रहें। धन्यवाद।